स्वागत है आप सबका तीसरे टी ट्वेंटी I के अंदर। ये एक ऐतिहासिक सीरीज है अफगानिस्तान देश के लिए, बहुत ही ज्यादा यादगार सीरीज है क्योंकि पहली बायलैटरल सीरीज थी दोनों देश के बीच में और यहाँ पे अफगानिस्तान इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवा लिया है। दो जीरो से यहाँ पे सीरीज को जीत लिया है और अभी पाकिस्तान की टीम व्हाइट वॉश की कगार के ऊपर है। पूरे विश्व भर के अंदर चर्चा हो रही है पाकिस्तान किस तरह का यहाँ पे क्रिकेट खेल रही है, तो देखने लायक पूरा मैच होने वाला है। अंत तक वीडियो देखना। अभी तक इस सीरीज में हुआ क्या उसके बारे में बात करते हैं। पहला टी ट्वेंटी हुआ था चौबीस मार्च को, जहां पर अफगानिस्तान ने मैच को छह विकेटों से वहां पे जीता था। प्लेयर ऑफ द मैच बने थे मोहम्मद नबी। अब जो दूसरा टी ट्वेंटी था वो कल ही हुआ था 26 मार्च को और वहां पे भी अफगानिस्तान ने मैच को सात विकेटों से जीता। फजल फारूकी वहां पे बने थे प्लेयर ऑफ द मैच. अब तीसरा टी ट्वेंटी आज है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो देखने लायक पूरा मैच होने वाला है। अंत तक वीडियो देखना, हर प्लेयर के बारे में बात करेंगे, पिच की कंडीशंस में क्या फर्क आ सकता है इस मैच के अंदर और कौन सी पिच का इस्तेमाल किया जा सकता है उसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा। तो अंत तक वीडियो देखना, आपको मजा आएगा क्योंकि आप Stats Guruji की चैनल के ऊपर आए हो तो मेरा काम आपको एंटरटेन करना और आपको एक विनिंग टीम देना। तो आप अंत तक वीडियो देखना, आपको मजा आ जाएगा, बस इतना मैं कह सकता हूं। अब देखें टेलीग्राम से जुड़ जाओ, उसका फायदा क्या है। टेलीग्राम के ऊपर लाइनअप्स के बाद कोई भी फर्दर अपडेट्स आती है, यूट्यूब के ऊपर अपडेट देना मुश्किल होता है, तो कहां पे अपडेट्स दूंगा मैं, टेलीग्राम पे दूंगा। कैसे जुड़ना है, link of the Telegram channel मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे pitch report के बारे में बात करते हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे अपन डिटेल्स में बात करेंगे। तब देखें यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले पिच की फोटो दिखाता हूं यहाँ पर, ठीक है। ये पिछले मैच की पिच की फोटो है जब यहाँ पर सेकंड टी ट्वेंटी I हुआ था। मैं आपको पहले टी ट्वेंटी और दूसरे टी ट्वेंटी की पिच को कंपेयर करके बताऊंगा क्या फर्क था। पहले आप देखो ये पिछले मैच की पिच की फोटो जब यहाँ पे कल मैच हुआ था सेकंड टी ट्वेंटी I, ये तब की पिच की फोटो है। आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से पिच दिखी थी इस पिच में। और अभी आपको एक और फोटो दिखाऊंगा, उसमें फर्क क्या आपको बताना है। ये देखिए आप, ये कल के मैच की पिच की फोटो है, सेकंड टी ट्वेंटी I नीचे लिखा हुआ, आप पढ़ भी सकते हो यहाँ पर। आप देखो यहाँ पर ये बाउंड्री डायमेंशन थे लास्ट मैच के। सामने की बाउंड्री यहाँ पे इकहत्तर मीटर थी लास्ट गेम के अंदर, और जो स्क्वायर बाउंड्रीज थी एक तरफ साठ मीटर थी और दूसरी तरफ यहाँ पे 69 मीटर्स थी। अब चलते हैं पहले टी ट्वेंटी I की पिच की तरफ। ये देखिए आप, ये पहले टी ट्वेंटी I की पिच थी, ये आप देखें इस तरह से दिखी थी। और उस टाइम पे बाउंड्री डायमेंशंस बहुत लंबे थे, सामने की बाउंड्री पिचहत्तर मीटर थी, स्क्वायर बाउंड्रीज पिचहत्तर और साठ मीटर की थी। तो ये फर्क था पहले और दूसरे टी ट्वेंटी I की पिच के अंदर। ये देखो पहले टी ट्वेंटी की पिच है और ये दूसरे की। अब फर्क बताऊं क्या है, ये क्लियरली दिख रहा था कि Sharjah की जो पिच रहती है नॉर्मली इस तरह की दिखती है, जैसे सेकंड टी ट्वेंटी में आपको दिख रही है। इस पिच पे शीन थी, चमक थी। आप खुद देखें, जैसा अपन देखते हैं यहाँ पे देखने को मिलता है पिच पे चमक रहती है, बॉल अच्छे से बैट के ऊपर आती है। लास्ट मैच में वैसा ही हुआ था। पर जो पहला टी ट्वेंटी था जो पिच एकदम खत्म पिच थी, आप खुद देखो उस पर कितने सारे पैचेस बने हुए थे, धब्बे धब्बे, इसलिए पहले टी ट्वेंटी के अंदर स्पिनर्स गेम में आए थे। अब मैं आपको लेके चलता हूँ फिर से टैक्टिकल डेटा की तरफ। तो यहाँ पे कल ही मैच हुआ था 26 मार्च को, और यहाँ पे छोटी स्क्वायर बाउंड्रीज होती है, ड्राई पिच होती है। अब देखें जो लास्ट मैच था उसमें हुआ क्या था।
उसमें हुआ कुछ नहीं था। यहाँ पर 131 का टारगेट दिया कौन सी टीम ने, जो पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करने आती है और अफगानिस्तान की टीम यहाँ पे चेस कर जाती है, एक बॉल रहते टारगेट को। उसमें नजीबुल्लाह ज़ादरान का बहुत अच्छा योगदान था, इब्राहिम ज़ादरान ने भी अच्छी पारी खेली, फिर वहाँ पे गुरबाज, मोहम्मद नबी, सबका योगदान था जो सब बैटिंग करने आए थे यहाँ पे। उससे पिछले मैच के अंदर पाकिस्तान 93 का टारगेट देती है पहले टी ट्वेंटी के अंदर और अफगानिस्तान 17.5 ओवर्स के अंदर चेस कर जाती है, मतलब 13 बॉल रहते। उससे पहले एक सौ उनतीस बना था यहाँ पर, और ये भी अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मैच था एशिया कप के दौरान सितंबर महीने के अंदर, याद करो आप। तो एक सौ उनतीस बनाया था अफगानिस्तान की टीम ने और पाकिस्तान चेस करने आती है, चार बॉल रहते टारगेट चेस हो जाता और एक विकेट से मैच जीता था। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा फिर से ऐसा ही मैच देखने को मिलेगा, 130 140 के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखेगा। अब देखें यहाँ पर लास्ट 39 मैचेस में क्या हुआ, जो टीम पहले बैटिंग करी है 15 मैच जीती है और जो टीम यहाँ पे चेस करी है वो 24 मैचेस जीती है। तो टीम से यहाँ पे चेस करना पसंद करती है। सीरीज में भी यहाँ पे दो मैचेस में दोनों के अंदर आपको पता है क्या हुआ है, अफगानिस्तान चेस करते हुए जीती है। पाकिस्तान ने इस वेन्यू के ऊपर 8 मैच खेला है, 5 जीता है, 3 हारा है। अफगानिस्तान जो होम टीम है सीरीज को होस्ट कर रही है, 23 मैचेस यहाँ पे खेली है, 18 जीती है और मात्र 5 मैच हारी है। लास्ट मैच के अंदर 6 विकेट पेसर का था और 1 विकेट मात्र स्पिनर का था जो अपने भाई साहब राशिद खान थे। मुजीब को दो ओवर मिले थे लास्ट मैच में, आपको याद हो तो महंगे साबित हो गए थे वो। विकेट कॉलम देखते हैं हम। लास्ट 39 मैचेस के अंदर पेसर्स ने यहां पर 268 विकेट निकाला है। पहली पारी में 145 है, दूसरी पारी के अंदर 123 है। तो पहली बारी में पेसर्स इंपॉर्टेंट रहते ही है। राइट आर्म पेसर्स 221 है, लेफ्ट आर्म पेसर्स का यहाँ पे 47 विकेट्स है। स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स आप देखें यहाँ पे 160 विकेट है लास्ट 39 गेम्स के अंदर। पहली पारी के अंदर 75 है, दूसरी पारी के अंदर 85 है। तो दोनों पारी में स्पिनर्स आते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी एक पारी में आते हो। राइट आर्म ऑफ स्पिनर्स का इक्यावन विकेट है, लेग ब्रेक स्पिनर्स का 72 विकेट्स है, लेफ्ट आर्म चरमैन का 5, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 30 विकेट है। अब चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ। अब आएगा भाई साहब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, स्टेडियम का व्यू देख लो आप और हेड टू हेड। दोनों टीम्स ने आपस में 5 मैच खेला है, अफगानिस्तान 2 जीती है और यहाँ पे पाकिस्तान 3 मैचेस जीती है। लाइनअप्स की बात करते हैं, गुरबाज ओपन करेंगे उस्मान गानी के साथ, इब्राहिम जादरान, नजीबुल्लाह जादरान, मोहम्मद नबी, खारिम जन्नत, अजमतुल्लाह उमरजई, खान साहब, फारूकी, मुजीब, नवीन आपको यहाँ पे खेलते हुए दिखेंगे। चलते हैं फिर यहाँ पर पाकिस्तान के 11 की तरफ। आपको यहाँ पे मोहम्मद हैरिस दिखते हैं ओपन करते हुए सैम आयुब के साथ, शान मसूद आने चाहिए इस मैच के अंदर क्योंकि ये सीरीज तो ऐसे हाथ से जा चुकी है। इफ्तिखार अहमद भी यहाँ पर आपको खेलते हुए दिखने चाहिए। दोनों वैसे पहले टी ट्वेंटी से ही खेलने चाहिए थे, ये दोनों इनिंग्स को बिल्ड करते। यहाँ की पिच ट्रिकी होती है, ऐसा तो नहीं कि एकदम फ्लैट ट्रैक हो जहाँ पर आप डेब्यूटेंट्स को खिलाए जा रहे हो, खिलाए जा रहे हो। आजम खान, शदाब खान, इमाद, नवाज, वसीम आने चाहिए इस मैच का अंदर ऑफ जमन खान, नसीम शाह और एहसानुल्लाह आपको यहाँ पे खेलते हुए दिख सकते हैं। वैसे जमन खान ने कुछ गलत नहीं किया, लास्ट मैच में अच्छा स्पेल था और शायद नाइनटीन तो ट्वेंटी ओवर में डिफेंड भी कर जाता वो बंदा जमन खान, उसने किया भी ऐसे कारनामे, बहुत अच्छा उसका ओवर जा रहा था वो, वो तो कैच आखिरी के अंदर वहाँ पे छूट गया। और जो आजम खान थे भाई, क्या कीपिंग करी भाई ने उस मैच में, गजब की कीपिंग करी थी, हाथ की बॉल छूट रही थी उनसे उस मैच के अंदर। गुरबाज की बात करें तो चार मैचेस के अंदर हेड टू हेड के अंदर 87 रन है, बैट फर्स्ट 10 और 17 है, चेस के ऊपर 16 और 44 बनाए थे जो लास्ट मैच में बना था। वेन्यू के ऊपर 11 मैच में 283 रन है, 28 की औसत है, अच्छे स्कोर्स करे हुए हैं यहाँ पे, आ, पर इतने नहीं। तो यहाँ पर मैं सही कहूँ तो चार थर्टी प्लस स्कोर आया हुआ है यहाँ पे, चार बार थर्टी प्लस स्कोर किया ग्यारह मैच खेल के, तो ठीक ठाक चलता है, ऐसा कोई कंसिस्टेंसी दिखी नहीं है। लास्ट मैच के अंदर भी रन बॉल बना रहे थे, 43 बनाया था कुछ 45 बॉलों के अंदर, 43 किया लास्ट मैच में, पहले टी ट्वेंटी I में 16 किया था, फिर 10, 33, 15, 25 ये सब इनका आया था इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए इन पीएसएल। उस्मान गानी एक मैच में सात रन है, बैट सेकंड करते हुए हेड टू हेड के अंदर, वेन्यू के ऊपर सात मैच में एक सौ उनतीस रन अठारह की औसत है। देखते हैं इस मैच में कैसा खेलते हैं उस्मान गानी, प्लेयर में दम है, तगड़ा बैटर है ये भी, बैट फर्स्ट फोर्टी टू पाँच उन्नीस जीरो, चेस के ऊपर चालीस सोलह सात है। बस वही बात है कि बड़े लेवल पे ज़्यादा खेलता नहीं है, डोमेस्टिक में अच्छा खेल लेता ही है, तो थोड़ा सा रिस्क ही तो है। Ibrahim Zadran must pick, most important player है, तीन मैच में 82 रन है, बैट फर्स्ट पैंतीस, चेस के ऊपर नौ थर्टी एट है। वेन्यू की बात करें छह मैच में एक सौ सड़सठ रन है, तैंतीस की औसत है, तीन थर्टी प्लस स्कोर से छह मैच के अंदर आपको ऐसे तो प्लेयर चाहिए जो आपको इनिंग्स बिल्ड करके दे, अच्छा खेले, उसी लिस्ट में इब्राहिम जादरान सबसे टॉप पे आता है। नजीबुल्ला जादरान अभी तक दो मैचेस में दोनों के अंदर भाई ने फिनिश किया अच्छा खासा, यहाँ पे पांच मैच में 110 रन है हेड टू हेड के अंदर, अड़तीस बाईस दस बैट फर्स्ट, चेस के ऊपर सत्रह नाबाद और तेईस नाबाद, गजब का प्लेयर है ये। वेन्यू के ऊपर तेईस मैच में 407 रन अट्ठाईस की औसत है, चार थर्टी प्लस स्कोर से बीस इनिंग्स के अंदर। देखते हैं इस मैच के अंदर इनका कैसा योगदान होता है, अभी तक अच्छे दिखे हैं। मोहम्मद नाबी पांच मैच के अंदर चार विकेट एक सौ दो रन है, वेन्यू के ऊपर छत्तीस मैच के अंदर पाँच सौ पिचहत्तर है ना, बहुत ही काम दिख रहे हैं अभी ये, आ, कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं है इनके ऊपर, और इतने सारे मैचेस खेले हैं भाई ने टी ट्वेंटी के अंदर, दो सौ के ऊपर इसका मैचेस का एक्सपीरियंस है, और मतलब क्या ही चर्चा करें, दो सौ तो बहुत कम नंबर बोल रहा हूँ मैं, इसका कुछ चार सौ पाँच सौ मैचेस का एक्सपीरियंस होगा। मैं भी आपको जस्ट एक मिनट बताता हूँ। पिछले मैच में अच्छी नॉक थी इनकी मोहम्मद नबी की, अच्छे रन्स बनाते हैं, टेक्निकल साउंड बेटर है यहाँ पर। मोहम्मद नबी का आप खुद देखें जो टी ट्वेंटी एक्सपीरियंस है ना भाई साहब, वो है यहाँ पर करीबन तीन सौ तिरसठ मैचेस का, थ्री सिक्सटी थ्री मैचेस का है, जस्ट मैंने अभी चेक किया आपके सामने बात करते हुए। फिर आप देखें वेन्यू पे भी अच्छे स्कोर्स करे हैं भाई ने। फिर आते हैं कौन, करीम जानत, पिछले मैच में बहुत अच्छा बॉलिंग से स्पेल डाला था, ये चार मैचेस के अंदर एक विकेट है, हेड में सैंतीस रन है, बॉल फर्स्ट एक मैच में एक विकेट है, बॉल सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है। फिर आपको यहाँ पर दिखते हैं जिनका नाम है करीम जनती चौदह मैचेस के अंदर बारह विकेटें एक सौ बासठ रन है। और फिर आएंगे यहाँ पर अजमतुल्लाह उमरज़ई, तीन मैचेस में एक विकेट है हेड के अंदर, बॉल फर्स्ट दो मैच में एक, बॉल सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है। नई बॉल को स्विंग कराते हैं, पर पिछले मैच में इनकी जो लाइन लेंथ थी बहुत खराब थी। सात मैच के अंदर तीन विकेट्स है वेन्यू के ऊपर, और पिछले मैच में डेथ और बी में एक और डाला था भाई ने। खान साहब का चार मैच में छह विकेटें मस्ट पिक होने चाहिए। वेन्यू पे भी अच्छे स्टैट्स और चौबीस मैच में तैंतीस विकेट है। फारूकी भी बहुत अच्छा डाल रहे हैं, पिछले मैच के हीरो रहे थे, तीन मैच में सात विकेट्स है। पहला ओवर इनका था मेडन, ठीक है, और दो विकेट निकाल दिए। वो कहते हैं ना कि आपने आगाज इतना अच्छा कर दिया था मैच के अंदर कि पाकिस्तान को फिर मौका ही नहीं मिला डेढ़ सौ तक जाने का, एक सौ तीस बनाए फिर वहां पे, तो इनका बहुत बड़ा योगदान था। डेथ ओवर में भी इन्होंने दो ओवर डाले थे। वेन्यू के ऊपर छह मैच में सात विकेटें हैं, उमदा प्रदर्शन दे रहे हैं ये। मुजीब चार मैच में तीन विकेटें हैं, दो बार विकेटलेस गए। वेन्यू पे बहुत अच्छा डालते हैं ये। यहाँ पर इनका सत्रह मैच में छब्बीस विकेट है, छह बार यहाँ पे विकेटलेस गए हैं। बॉल फर्स्ट दस मैच में तेरह, बॉल सेकंड यहाँ पे सात मैच में तेरह विकेट्स है। अगर टॉप ऑर्डर ठीक ठाक खेल गया तो फिर मुजीब विकेट निकालते हैं, पर वही बात है जब टॉप ऑर्डर का विकेट कोई और निकाल लेता है तो मुजीब का काम भारी हो जाता है, क्योंकि फिर इमाद आ जाते हैं बैटिंग करने, शदाब आ जाते हैं, आजम खान भी अच्छा खेलते हैं वैसे स्पिन को तैयब ताहिर। नवीन तीन मैच में तीन विकेट्स है और वेन्यू के ऊपर दस विकेट्स है चौदह मैच के अंदर। गुलबदीन नैब के स्टार्ट दिए जो बेंच वाले प्लेयर्स हैं सब। इस मैच में मौका मिल सकता है, बहुत से प्लेयर्स को सीरीज तो जीत चुके हैं। स्टार्टिंग और अजमतुल्लाह फारूकी, मुजीब, डेथ के अंदर नवीन, फारूकी, करीम भी आ सकते हैं, राशिद खान भी आते हैं एक ओवर लेके। पिछले मैच में फारूकी का पहला, तीसरा, सत्रहवां, उन्नीसवां था, अजमतुल्लाह का दूसरा, आठवां, अठारहवां था, नवीन का चौथा, छठवां, सोलहवां, बीसवां, मुजीब का पांचवां, नौवां, खान साहब का सातवां, ग्यारहवां, तेरहवां, पंद्रहवां था। करीम जनत का यहाँ पर इस मैच के अंदर सातवां, I mean दसवां, बारहवां और चौदहवां ओवर था। इनसे एक और डेथ में कराया जा सकता था, बहुत अच्छा स्पेल था इनका वैसे। चलते हैं यहाँ पे पाकिस्तानी प्लेयर्स की तरफ जिन्होंने बहुत निराश किया। दो मैच में इक्कीस रन है मोहम्मद हैरिस का, ये बस अटैक करना ही जानते हैं और कुछ नहीं जानते। बैट फर्स्ट छः और पंद्रह है। वेन्यू के ऊपर दो मैच में इक्कीस रन है, वही सेम जो हेड टू हेड स्टैट्स है। फॉर्म बहुत अच्छा था पीएसएल के दौरान, पहले टी ट्वेंटी में बनाए थे छः, दूसरे में पंद्रह बनाया, फिर पीएसएल के फाइनल या सेमीफाइनल के अंदर एलिमिनेटर के अंदर 85 किया था, चौंतीस, सेवेंटी नाइन, पैंतीस। दमखम रखता है, बस जो पिच कंडीशन उसके हिसाब से खेले थोड़ा वेट करके। हैरिस के बाद आते हैं सैम अयूब, दो मैच में सत्रह रन है। पहले टी ट्वेंटी में बहुत अच्छे दिखे थे, सत्रह बनाया था, दूसरे में जीरो पे आउट हो गए। पहली I think उनकी बॉल थी पहले तो दूसरी। वेन्यू के ऊपर दो मैच के अंदर सत्रह रन है और वही बात है जो हेड टू हेड के अंदर स्टैट्स है। पीएसएल के अंदर अच्छे फॉर्म में था, देखते हैं इस मैच में कैसा फॉर्म कंटिन्यू रखता है ये। शान मसूद एक मैच में अठारह रन है, वेन्यू के ऊपर हेड टू हेड नहीं खेला और फॉर्म भी इनका ठीक है, इतना खास नहीं कहूँगा, ट्वेंटीज़ के आसपास हमेशा कर देते हैं, इनिंग्स को बिल्ड करते हैं, सिंगल डबल निकालते हैं। इफ्तिकार एक मैच में तीस रन है हेड टू हेड के अंदर चेस करते हुए, वेन्यू के ऊपर तीन मैच में इकतीस रन दो विकेट है, मैच विनर है खुद के अंदर ये और तगड़ा प्लेयर, एक्सपीरियंस कैंपेनर है ये इस टीम का।
और खिलाना चाहिए था इनको पहले मैच से, पर कोई बात नहीं है, बेन स्ट्रेंथ टेस्ट कर रही है टीम तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी तक फॉर्म देखे 53 4 2 3 39 6 15 not out 32, तो अच्छा प्लेयर है वैसे। आजम खान दो मैचेस में एक रन है, बहुत निराश किया सीरीज के अंदर, कीपिंग से जो स्टैंडर्ड्स थे बहुत ख़राब थे इनके, और बैटिंग से भी कुछ ज़्यादा नहीं किया। दो मैच में मात्र एक रन है और औसत इनकी बताऊँ कितने की है, 0.5 की। फॉर्म तो पिछले चार मैचेस, पिछले पांच मैच के अंदर इसने सिर्फ छः रन बनाए टी ट्वेंटी के अंदर। उससे पहले अच्छे फॉर्म में था पीएसएल के अंदर। वही बात है, बड़ी पारी खेल भी सकता है, ऐसा प्लेयर है, आर या तो पार वाला आएगा, दिन रात तो बहुत लंबी पारी ना कुछ नहीं। शादाब खान इंपॉर्टेंट है, चार मैच में अस्सी रन और दो विकेट है। पिछले मैच में बत्तीस रन की पारी थी और बॉलिंग भी बहुत अच्छी करी थी। सोलह I mean उन सत्रह विकेट से उन्नीस मैच के अंदर। देखते हैं इस मैच में कैसा प्रदर्शन देता है। इमाद वसीम का तीन मैच में तीन विकेट 82 रन है। पिछले मैच में 64 की बहुत अच्छी पारी थी नाबाद, और वेन्यू के ऊपर सत्रह मैच में तेरह विकेट हैं। देखते हैं, पिछले मैच में तो नवाज खेल रहे थे तो सिर्फ इनसे एक ओवर कराया गया था। नवाज का दो मैच में एक विकेट है, बहुत अच्छा स्पेल था लास्ट मैच में, विकेटलेस गए थे लेकिन अंडर सिक्स रन दिए थे पर ओवर में। वेन्यू के ऊपर अठारह मैच में पंद्रह विकेट है। बॉल फर्स्ट नौ मैच में चार, बॉल सेकंड नौ मैच में ग्यारह विकेट। बॉल सेकंड में बहुत इंपॉर्टेंट होगा इनका स्पेल, और देखते हैं इस मैच में खेलेंगे या नहीं। वसीम खेलने चाहिए फिर से यहाँ पे, अभी तक एक भी मैच नहीं खिलाया, अच्छा डेथ और स्पेशलिस्ट है। हेड टू हेड के अंदर तीन मैच में दो विकेट है नसीम शाह का। वेन्यू के ऊपर चार मैच में चार विकेट है, और पीएसएल के अंदर भी इनका यही फॉर्म था, हर एक मैच में एक विकेट निकालते थे वरना फिर कुछ नहीं करते थे। लास्ट मैच में विकेटलेस गए। एहसानुल्लाह पेस है इनके पास, दो मैचेस में तीन विकेट है हेड टू हेड के अंदर, same for the venue, ball second करते हुए, तो अच्छा डाल रहा है वैसे ही। अब्दुल्ला गजब का खिलाड़ी है, अभी तक इसने जो पिछले चार टी ट्वेंटी इनिंग्स खेली है ना इंटरनेशनल की, जीरो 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 जीरो, चार डक्स है भाई के, गजब की कंसिस्टेंसी है। दोनों मैचेस में डक पे आउट हुआ है ये, और पहली बॉल पे आउट हुआ है हर मैच के अंदर, क्या ही कहें भाई साहब को। फ़हीम अशरफ के स्टैट्स, जमन खान दो मैच में एक विकेट से अच्छा डाला था लास्ट मैच के अंदर। तैयब ताहिर स्पिन अच्छा खेलता है, पर पिछले मैच में कैच भी बहुत अच्छा पकड़ा था करीम जन्नत की बॉल के ऊपर, तैयब ताहिर का जो विकेट था, बहुत अच्छा प्लेयर है वैसे ही। दो मैच में उनतीस रन है यहाँ पे। लास्ट मैच में स्टार्टिंग में डिफेंसिवली खेल के अपने आप को सेट करा था, लास्ट में लॉन्च करे, और जो लॉन्च करने गया तो आउट ही हो गया फिर वहाँ पे। स्टार्टिंग और नसीम एहसानुल्लाह, नवाज इमाद भी आ सकते हैं। डेथ के अंदर नसीम एहसानुल्लाह, मोहम्मद वसीम खेलते तो आएंगे। पिछले मैच में देखें किसका कौन सा ओवर था। नसीम का पहला, पंद्रहवा, सत्रह, उन्नीसवां, तीन डेथ में थे लगातार। जमन का चौथा, छठवां और दूसरा भी था बीसवां।
तीन ओवर पावर प्ले में, एक डेथ में। एहसानुल्लाह का तीसरा, पांचवा, अठारहवा, नवाज का सातवां, नौवां, ग्यारहवा, तेरहवा, शदाब का आठवां था, फिर दसवां था, फिर रोक दिया अपने आप को, फिर फोर्टीन एंड सिक्सटीन कराया, इमाद का बारहवां था। चलते हैं गुरबाज की तरफ, इनका मैचअप यहाँ पे बनता है नसीम शाह के सामने। 25 बॉल 26 रन, तीन बार आउट किया, दो बार दूसरी पारी में। इमाद ने 29 बॉल में 32 रन देके दो बार आउट किया, दोनों बार पहली पारी में। जमान खान ने भी दो बार आउट किया हुआ है, 22 बॉल में 30 रन देके दोनों बार दूसरी पारी के अंदर। उस्मान गानी वर्सेस जमान खान, पांच बॉल दो रन एक बार आउट किया, तो दोनों ओपोनेंट्स को जमान खान ने आउट कर रखा है। Ibrahim Zadran versus Ehsanullah, last match में भी उन्होंने फंसाया, चार बॉल चार रन दो बार आउट किया, दोनों बार पहली पारी में। नजीबुल्ला तो शदाब को यार बख्श ही नहीं रहे, अच्छा खेले उनको, और थोड़े से लकी भी रहे थे कि जो अपने प्लेयर थे नजीबुल्ला, उनका इनसाइड एज बार बार बीट हो रहा था। नबी वर्सेस नसीम, ग्यारह बॉल उन्नीस रन दो बार आउट किया हुआ है। जमन खान ने तीन बॉल में दो रन देके एक बार आउट किया हुआ है। फिर आते हैं करीम जनत का कोई खास मैचअप नहीं है। मोहम्मद हैरिस वर्सेस फारूकी, पंद्रह बॉल उन्नीस रन एक बार आउट किया हुआ है। सईम अयूब वर्सेस फारूकी, इक्कीस बॉल सत्ताईस रन दो बार आउट किया है। खान साहब ने दस बॉल में बीस रन देके दो बार आउट किया हुआ है। शान मसूद आ सकते हैं, इफ्तिखार अहमद आ सकते हैं, मैचअप्स कोई खास मुझे लगा नहीं इनका। आजम खान वर्सेस खान साहब, खान वर्सेस खान, चालीस बॉल अड़तीस रन दो बार आउट किया हुआ है। शादाब खान वर्सेस खान, चौबीस बॉल चौंतीस रन तीन बार आउट किया राशिद खान ने। इवन लास्ट मैच के अंदर भी इनकी गूगलीज को पिक नहीं कर पा रहे थे। इमाद का कोई खास मैचअप नहीं है, तगड़ा प्लेयर है। अब्दुल्ला वर्सेस फारूकी, तीन बॉल एक रन दो बार आउट किया। इवन इनको पीएसएल के अंदर जो मैच था लाहौर का और इस्लामाबाद का, तब आउट किया था इनको, मेरे को अभी भी याद है। अजमतुल्लाह ने भी इनको पांच बॉल में एक रन देके दो बार आउट किया हुआ है। तो जो नए गेंद के बॉलर्स उनके सामने फंसते हैं अब्दुल्ला। आप रजिस्टर कर सकते हो Vision11 के ऊपर, क्या फायदा है आपको, इंस्टेंट विड्रॉल मिलता है, डेली पचास हजार रुपये के गिव अवे है, पाँच सौ रुपये साइन अप बोनस है, और इस मैच के अंदर भी आपको गिव अवे मिलेगा। तो साइन अप कर ले आप यहाँ पर। और इस बार आप देखो जो सीएसके का हेलमेट होगा उसके ऊपर आपको Vision11 का लोगो दिखेगा यहाँ पर। इससे क्या फ़ायदा आपका, आपको उनसे जूम मीट पे बात करने का मौका मिल सकता है सीएसके की टीम से, उनकी जर्सी गिव अवे के अंदर मिल सकती है। तो साइन अप कर लेना, बहुत कुछ सोच रखा है यहाँ पे आईपीएल के लिए। और जो हाई इन्वेस्टर्स अपील करूँ आप यहाँ पर आके खेलिए, आपकी एंट्री फीस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बच सकती है। Common captain Shadab Rashid, link नीचे दिया हुआ चेक कर लेना। शदाब कॉमन कैप्टन और खान साहब होंगे। बड़ी लीग में बनाओ इमाद, इब्राहिम जादरान, मोहम्मद हैरिस सिटी या मिस टाइप है, फारूकी जैसा जैसा लास्ट मैच पर रखा था, फिर से इनका नाम यहाँ पे रहेगा लिस्ट के अंदर। चलते हैं यहाँ पे अपना मिशन 2023 तक वन मिलियन क्रॉस करना, अपना सहयोग दिखाएं यहाँ पर। अपना मोबाइल और वेबसाइट है Stats Guruji डॉट कॉम, आप जाके स्टैट्स चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर कैप्टन मेरे पास शादाब खान है। रीजन सिंपल, आपको ये बैटिंग करते हुए देखते हैं नंबर छः नंबर पाँच पे, और आपको ये बॉलिंग से पूरी चार ओवर देते हैं, उसमें से एक ओवर इनका हमेशा डेथ में होता है जहाँ पर बैटर्स अटैक करने को देखते हैं। इमाद भी यहाँ पे वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन है, पर रीजन वही है पिछले मैच में नवाज खेले तो इन्होंने सिर्फ एक ओवर वहाँ पे बॉलिंग करी थी जो उनका बारहवां ओवर था मैच का। तो इमाद वसीम वाइस कैप्टनसी की थोड़ा सा रिस्की है, बैटिंग से पॉइंट दे सकता पर आप बॉलिंग से ज़्यादा अपेक्षा नहीं कर सकते, कितने वो डालेंगे इस मैच के अंदर उसकी गारंटी नहीं है इनकी।
गुरबाज हैरिस है यहाँ पर, इब्राहिम जादरान, इनको ड्रॉप करना रिस्की हो सकता है, सिंगल डबल में इनिंग्स बिल्ड करते हैं, एंकर का रोल अदा करते हैं। खान साहब फारूकी है और यहाँ पे मैंने एहसानुल्लाह और मुजीब को फिर से बैक किया है। नबी को आप लेके जा सकते हो नसीम शाह के बदले। मेरा नसीम शाह एक रडार वाला प्लेयर रहेगा, इसके बदले मैं किसी को भी ले सकता हूँ। अगर यहाँ पे पाकिस्तान इस मैच में पहले गेंदबाजी करती है तो मेरे पास आप शायद नसीम शाह फिर से इस मैच में आपको देखने को मिलेगा, जिसको मैंने लास्ट मैच में ड्रॉप किया था। चलते हैं यहाँ पे गुरबाज की तरफ। बैटर सही है, बस मैचअप आप देखते हो बहुत अच्छा है इनका लिस्ट के अंदर। जमान खान ने आउट किया हुआ है, नसीम शाह ने आउट किया, इमाद ने आउट किया हुआ है, तो फंस सकते हैं। बात वही है, पिछले मैच के अंदर भी कोई खास नॉक नहीं थी इनकी, आ, कुछ फोर्टी फोर या फोर्टी थ्री बनाया था फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स बॉल्स के अंदर, तो वहाँ पे सिंगल डबल किया, इनिंग्स को बिल्ड किया और देखते हैं इस मैच में कैसा करते हैं। हैरिस यहाँ पे फिर से वही बात आती है यार, पहली बॉल से आते हैं, बल्ला घुमाते हैं, आ रहे हो तो पार, कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं। गुरबाज ने पिछले मैच से कीपिंग से अच्छे खासे पॉइंट दे दिया था, आप खुद देखें यहाँ पर आ, दो कैच पकड़ा, एक रन आउट किया, ट्वेंटी फोर पॉइंट्स उनको वहीं से मिल गए थे, ट्वेंटी टू I mean, ठीक है। तो ऐसा करते हैं ये। फिर आते हैं यहाँ पर भाई साहब आजम खान, ग्रैंड लीग के अंदर रोटेट करना, हिट एम टाइप प्लेयर है, उसका दिन रात तो बहुत लंबी पारी खेल के जा सकता है। नजीबुल्ला आपका कॉल है, मैं उनको प्रीफर नहीं करता, स्पेशली स्मॉल लीग्स के अंदर, क्योंकि आपको वैल्यू नहीं मिलती है। इब्राहिम ज़ादरान इंपॉर्टेंट है, सैम आयूब के अंदर भी क्लास है, ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो, पर सामने फारूक इतना अच्छा स्पेल डाल रहा है, शायद उनको फेस करना डिफिकल्टी होगा इनके लिए। ताहिर ताहिर स्पिन को बहुत अच्छा खेलता है, फिर से ट्राई करना। पहले मैच में अच्छा दिखा था, लास्ट मैच के अंदर इतना खास नहीं दिखा था ये। अब्दुल्ला, क्या ही चर्चा करें भाई के बारे में, दो मैचेस में दोनों में डक पे आउट होके गया, तो भी भाई की बारह पॉइंट्स है यहाँ पे, कैचेस पकड़े हैं, that's why. Usman Ghani technical sound batter है, बड़े लेवल पे ज़्यादा मैचेस खेलता नहीं है, वरना टेक्निक इनकी भी बहुत बढ़िया है। ऑलराउंडर में इमाद का महत्व सिर्फ बल्ले से होने वाला है इस मैच में, अगर नवाज खेलते हैं, छः बॉलर्स होते हैं तो शदाब खान की इंपॉर्टेंस सबसे रहेगी, नबी की इंपॉर्टेंस शायद फिर से बैटिंग से हो ना कि बॉलिंग से, जैसा लास्ट मैच में हुआ था, क्योंकि पिच एकदम नॉर्मल लगी थी जैसी Sharjah में देखने को मिलती है, शीन थी पिच के ऊपर और अच्छी दिख रही थी पिच। अमरजई नई गेंद स्विंग पिछले मैच में इतनी नहीं हुई थी इनकी। नवाज इंपॉर्टेंट रहेंगे फिर से, करीम जन्नत आपका ट्राई, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो। खान साहब इंपॉर्टेंट है, फारूक इंपॉर्टेंट है, एहसानुल्लाह भी एक बहुत अच्छे बॉलर है, नसीम शाह को आप रोटेट कर सकते हो बॉल फर्स्ट की कंडीशन में। मुजीब दोनों पारे में इंपॉर्टेंट हो सकता है, नवीन बॉल फर्स्ट में ट्राई कर लेना, और जमन खान भी बॉल फर्स्ट में। और कोई भी फर्दर अपडेट्स आएगी टेलीग्राम के ऊपर दे दूंगा कैसे जुड़ना है, link of the Telegram channel मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो देखते रहिए Stats Guruji, love you guys, से प्यार बनाए रखना, आप हो तो मैं हूँ। जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें।